आ रहे हैं सर, आवाज आ रही है।
आ रहा है सर।
लेकिन वीडियो थोड़ा स्टक हो रहे हैं सर।
चलिए ठीक है, अभी तो नहीं होना चाहिए सर।
सर एक बात बोलूं,
हम्म हम्म
ऐसा प्रॉब्लम मैंने पहले भी बहुत बार देखा है, मैक्सिमम टाइम भी एसएमपीएस के लिए होता है।
हम्म हम्म
ऐसा तो नहीं कि मैं जस्ट क्यूरियोसिटी के लिए बोल रहा हूँ सर।
हम्म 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 हम्म। एस एम पी एस मेरा टेस्टेड है।
अच्छा, ओके सर।
हाँ, एस एम पी एस है ना, वो टेस्टेड है। तो सबसे पहले क्या करना है, हमने मैक्रो पे चलते हैं, उससे हम कंप्लीट व्यू ले पाएंगे। ओके डन। तो सबसे पहले चेक करेंगे रैम का सेक्शन। ओह, लिमिट में है ना, आ रहा है। तो सबसे पहले रैम का सप्लाई चेक करेंगे क्या वो प्रॉपर बन रहा है या नहीं, ठीक है। तो फाइनल हम आउटपुट में चेक कर सकते हैं। आउटपुट में ये छोटा सा कैपेसिटर यहाँ पे मेरे को दिख रहा है, उसके ऊपर या फिर इसके, अ, ड्रेन पे भी चेक करेंगे तो मिल जाएगा मेरे को। ये दोनों के दोनों सपोर्टिंग है, किसी के भी ड्रेन पे टच करके हम चेक कर सकते हैं। प्रेस पावर बटन, इस पे फिर से प्रेस कर रहा हूँ मैं, 1.8 आके चला गया, 1.8 आके चला गया। वैसे 1.5 का सेक्शन है, 1.8 आ रहा है लगभग। मल्टीमीटर को मैक्सिमम रेंज पे सेट कर देते हैं। मैं फ़ोन कनेक्ट कर लेता हूँ, मेरे को वीडियो का ना क्वालिटी पता चलता रहेगा।
ये सब कुछ हो।
दोनों ग्रुप में लिंक भेजे है ना। चलिए, तो अभी मल्टीमीटर बिल्कुल ज़ीरो ज़ीरो वोल्टेज शो कर रहा है। पावर बटन प्रेस कर रहा हूँ, पावर बटन प्रेस किया, बोर्ड ऑन हो गया, फिर से बोर्ड ऑन हो गया और मैक्सिमम वोल्टेज 1.5 इसने सेंस किया, मतलब 1.5 ओके है। फिर से ऑन करता हूँ, फिर से ऑन किया, ये 1.5 पे ही है, और फिर से ऑन करता हूँ, फिर से बोर्ड ऑन हुआ, अभी भी 1.5 ही है। मतलब 1.5 वोल्ट रैम का सेक्शन जो है वो सही है, वो बन रहा है, है ना। रिजल्ट ये निकल के आता है।
सर वो मैक्सिमम मैक, मै, मैक्सिमम में अटक गया सर।
मैक्सिमम और मिनिमम से क्या होता है ना कि जो भी मैक्सिमम वोल्ट, हाँ हाँ उसी पे रुका रहेगा, वो उसी पे रुका रहेगा जब तक कि 1.5 से ज़्यादा वोल्टेज अब डिटेक्ट नहीं करेगा तब तक वो 1.5 पे ही रहेगा।
नहीं नहीं वो अटक गया वो वो नेक्स्ट टाइम शो नहीं कर रहे। अच्छा
जैसे मैं इसको, मैंने अपने फिंगर को टच किया ना तो मेरे बॉडी से ये 3.8 वोल्ट डिटेक्ट कर रहा है तो वो 3.8 पे चला गया।
ओके सर
अब वो 3.8 से अभी ये 8.9 शो किया तो 8.9 पे अटक गया ना। तो ये मैक्सिमम में क्या रहता है ना कि जो भी आप, अभी मैंने मिनिमम कर दिया है तो ये मिनिमम वोल्टेज का रेंज जो भी डिटेक्ट करेगा ये शो करेगा मुझे। मैक्सिमम मिनिमम में ये फ़र्क रहता है। और अगर ऑटो कर देते हैं तो ये डिटेक्ट करेगा और चला जाएगा। अभी देखिए 8.6 है और जैसे ही फिंगर रिलीज़ किया मैंने, सही हो गया, नॉर्मल हो गया। अभी क्या करते हैं, डेट चेंज करना है ना, 22 है, हाँ तो मैंने 21 लिख रखा है ना, कल का ही थे ना लाइव जो था कल। चलिए लेके चलता हूँ मैं इस, छोड़िए एक एक करके पहले चेक कर लेते हैं। अभी हमने रैम का सप्लाई इस पॉइंट पे चेक किया था जो कि बिल्कुल ठीक है। रैम के सप्लाई के बाद ये एलएम लगा हुआ है इस पॉइंट पे, अगर आप देखेंगे, मैं जूम करता हूँ यहाँ पे या फिर मैक्रो से दिखा देता हूँ, ये इसका एलएम है, ठीक है। ये क्या है, एलएम। इसके ऊपर गौर से देखेंगे तो ये थ्री टू फोर लिखा है, थ्री टू फोर इसके बीच में इतना, ये थ्री लेटर जो है थ्री टू फोर है। अब ये एलएम है, ये थ्री टू फोर है इसके ऊपर, ठीक। Three two four, three two four से पहले A B C D X Y Z कुछ भी उससे मतलब नहीं है, मेरे को इस पॉइंट पे थ्री टू फोर दिखना चाहिए। वैसे इस तरह का जो भी होता है वो एल एम ही होता है डेस्कटॉप के बोर्ड में। ये देखिए दिख रहा है, शायद कैमरा डिटेक्ट ना कर रहा हो, लेकिन ये थ्री टू फोर लिखा हुआ है इसके ऊपर। चलिए दिख रहा है ना, थ्री टू फोर, ठीक है, साफ साफ दिख रहा है। अब ये थ्री टू फोर कैसे काम करता है, एल एम तीन सौ चौबीस, तो एल एम के बारे में मैंने पहले भी बताया हुआ है। इसका डायग्राम ले लेता हूँ एक बार, मैं फिर से एक्सप्लेन कर देता हूँ। P eight H seven seven और एम, तो इसका
पीडीएफ नहीं दिख रहा है सर।
हाँ पीडीएफ अभी ऑन नहीं हुआ है। इसका बोर्ड व्यू एनेबल है, इसका डायग्राम अवेलेबल नहीं है।
इसका बोर्ड व्यू अवेलेबल है, है ना। तो इधर से भी आप ले सकते हैं, अगर ये फ्री वेबसाइट है तो ये डाउनलोड कर देगा, अदरवाइज ऑलरेडी मेरे पास पहले से डाउनलोडेड है। ये फ्री नहीं है, पैड है, तो ये डाउनलोड नहीं करने देगा। ठीक है, इसको स्किप करते हैं। आप इस वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, इसके पास पड़ा हुआ होगा। क्या है, P eight H seven seven M, है ना, H seven seven M pro, B R D file दे रहा है ये, है ना, यहाँ पे ये बी आर डी है, बी आर डी है, ठीक। तो बोर्ड व्यू है, वैसे मेरे डाटा में भी बोर्ड व्यू है इसका पड़ा हुआ, लेकिन बोर्ड व्यू में ए एस सी फाइल है और मेरे को डायग्राम पे एफ जेड फाइल मिल रहा है, तो एफ जेड फाइल यूज़ करना मेरे लिए ज़्यादा आसान है, मैं इसको यूज़ करता हूँ। इसको परचेज़ करने के लिए आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, वहाँ पे पेपल आईडी आएगा, पेपल आईडी पे पेमेंट कर दीजिए। अगर पेपल आईडी आपका नहीं है तो आपको मेरे को पेमेंट ट्रांसफ़र करना है, मैं इनको पेमेंट ट्रांसफ़र करूँगा। लगभग आपको लगेगा 650 प्लस ये पेपल का चार्जेस रहता है अकाउंट के से कटने के बाद, तो लगभग 700 के आसपास एक साल का। और दूसरा है कि लगभग 3500 या 4000 के आसपास में लाइफ टाइम मिल जाता है। यहाँ पे व्हाट्सअप नंबर है इनका, व्हाट्सअप पे आज इन इसके ऑनर से बात कर सकते हैं वेबसाइट का। लगभग सभी फाइल मिल जाएगा जो है। इसको मैं डाउनलोड कर लेता हूँ, इसको यूज़ करेंगे।
सर इसमें सर इसमें बिना पिक्स में अगर कुछ लिंक है तो यहाँ पे कैसे सर हम लोग सर्च कर सकते हैं लिंक को?
देखिए दिखा देता हूँ, दिखा देता हूँ। जैसे विना फिक्स, विना फिक्स ये है ना, विना फिक्स का लिंक
हाँ सर।
ये आ गया। तो जो फाइल आपको इससे लेना है, इसमें से जो फाइल लेना है, राइट क्लिक करके कॉपी लिंक एड्रेस कर लीजिए, जो फाइल चाहिए।
हम्म।
जैसे मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ, ठीक है, मैंने क्लिक किया, अब ये मेरे से लॉगिन पूछेगा, लेकिन ये ऊपर में एक लिंक जो आया है ना, ये
हाँ सर हाँ। हाँ सर। हाँ।
ये ऊपर से भी मैं लिंक कॉपी कर लूँगा और इसको लाके इसके वेबसाइट में पेस्ट करूँगा, तो ये डायरेक्ट फाइल मेरे को शो कर देगा। इस पे लाके उसको मैं पेस्ट कर दूंगा।
ओके।
पेस्ट किया, ये आ गया फाइल।
हाँ सर। ओके ओके।
अगर आप इधर से आएंगे तो डाउनलोड फ्रॉम, डाउनलोड फ्रॉम ये लिंक सेम है, तो Right click, copy link और इस पे आके पेस्ट कर देना है।
okay. हाँ सर हाँ।
इस हम्म ये सभी वेबसाइट का इसके पास है, सेरी लैपटॉप, आताउल, क्या क्या लिखा है, इसको राइट क्लिक करके मेरे को इंग्लिश करना होगा तब शो करेगा ये। हम्म डॉक्टर बायोस, फिर वीना फिक्स, तकनीशी इंडोनेशिया, है ना, सबका सब्सक्रिप्शन ये लेके सारा फाइल रेगुलर अपडेट लेता है। देखिए 22 तारीख में इसने कितना फाइल अपडेट किया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तकनीशी इंडोनेशिया का नौ फाइल इसने अपडेट किया है आज के डेट में। अनलिमिटेड डाउनलोड है, आप जितना चाहें डाउनलोड कर सकते हैं, दिन भर बैठ के डाउनलोड करते रहिए, कोई दिक्कत नहीं है। ये नहीं कि आप दो फाइल ही डाउनलोड करोगे, तीन ही करोगे, ऐसा नहीं है। आपको जितना फाइल इसके साइड से डाउनलोड करना है वन बाय वन डाउनलोड कर सकते हैं। मैं लॉगिन कर लेता हूँ और उसके बाद ये चेक करता हूँ। एफ जेड फाइल के साथ ज़्यादा आसान रहेगा। क्या था मॉडल नंबर एच, यही था ना डाउनलोड। और अगर कोई फाइल नहीं होता है तो आप यहाँ पे रिक्वेस्ट भी जनरेट कर सकते हैं। ये प्लस पे जाके, सॉरी, यहाँ पे रिक्वेस्ट पे जाके, है ना, रिक्वेस्ट पे ऐड पे क्लिक करके इससे सिलेक्ट कर सकते हैं। स्कीमेटिक कौन से ब्रांड का है, तो अभी मैं इससे आसूस का ऐड करवाना है मेरे को, आसूस क्लिक करूँगा, इंफॉर्मेशन, तो ये जो नीचे लिखा है इसको कॉपी कर लेना है, इस पर मैं जाके पेस्ट कर सकता हूँ। और यूआरएल पूछ रहा है, लिंक, मान लीजिए मैं ये वाला चाहता हूँ कि तो ये ऐड कर दे, इस पर पेस्ट करूँगा, सेव करूँगा। अगर इसके पास नहीं होगा तो ये ऐड कर देगा, है ना। मैंने रिक्वेस्ट कर दिया है, अब ये जब वो चेकआउट करेगा वेबसाइट तो वो ऐड कर देगा उस फाइल को। अगर पहले से ही है तो नोटिफिकेशन में आ जाएगा कि फाइल पहले से ही है साइट पे। चलिए, जो डाउनलोड हुआ वो कहाँ गया, आईडीएम कहाँ डाउनलोड हुआ, किए थे क्या डाउनलोड या नहीं किए थे?
नहीं किए हैं सर।
नहीं नहीं डाउनलोड किए हैं, ये नीचे पे आया है। चलिए एफ जेड फाइल डाउनलोड हो गया, तो ओपन बोर्ड व्यूअर खोलेंगे और इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे ओपन बोर्ड व्यूअर पे।
ओपन बोर्ड व्यूअर इसको ओपन नहीं कर सकता है, तो फिर हम इसको ओपन करेंगे इसके ऊपर। फाइल ओपन, ये वाला फाइल है क्या? नहीं है ना, डेस्कटॉप पे हमने रखा है ना, डेस्कटॉप एफ जेड फाइल ये है, ओपन आ गया। ठीक है, तो ये फाइल आ चुका है हमारे पास। ठीक, जिस तरह से बोर्ड है इसको उसी एंगल में फिक्स करना है। ठीक, अभी ये एलएम है मेरे पास। ठीक है, ये बहुत सारा यहाँ पे लिख रखा है 1.5 वोल्ट, 1.5 वोल्ट है ना, यहाँ पे कुछ पिंस दे रखा है, फैन भी यही कंट्रोल कर रहा है, मतलब फैन ये कंट्रोल कर रहा है, है ना, फैन को कंट्रोल कर रहा है, 1.05 वोल्ट बना रहा है, और एक 1.05 वोल्ट, दो जगह 1.05 वोल्ट। ये मॉसफेट दे रखा है यहाँ पे, इसके इनपुट का क्या है, 1.5 वोल्ट इस पे इन हो रहा है, और ये आउट कितना कर रहा है, 1.05 वोल्ट। फिर ये 1.05 वोल्ट इसके ड्रेन पे आ रहा है और इसके सोर्स से 1.05 वोल्ट पीसीएच आउट हो रहा है। मतलब 1.5 वोल्ट से 1.05 वोल्ट बनाया गया, फिर 1.05 से स्विच करके फिर से 1.05 वोल्ट ही बनाया गया। तो ये क्या है, ये रेगुलेटर का काम कर रहा है। P Q seven zero one, one point five से 1.05 में कर रहा है, मतलब ये क्या है, रेगुलेटर है ना, रेगुलेटर की तरह काम कर रहा है, रेगुलेट कर रहा है वोल्टेज को। वही P Q seven zero two input कितना है, 1.05 है ना, आउट कितना है, 1.05 ही है। तो ये क्या काम कर रहा है, स्विच का। दोनों को कंट्रोल कौन कर रहा है, एल एम। कौन कर रहा है, एल एम। दोनों को एल एम ही कंट्रोल कर रहा है। ठीक, चलिए, हो सकता है इसमें से अगर कोई एक सप्लाई नहीं बनेगा तो भी बोर्ड क्या होगा, ऑन होके ऑफ हो जाएगा। ठीक, तो एक रैम सप्लाई जो हमने चेक किया बिल्कुल ओके था। अभी मुझे को ये दोनों को दोनों चेक करना होगा, और एक सप्लाई इस पॉइंट पे, यहाँ पे कितना होगा, 1.8 के आसपास, 3.3 वोल्ट इसका इनपुट है, और ये आउट कितना करता है, 1.8। इसको कंट्रोल कौन कर रहा है, एल एम थ्री टू फोर कर रहा है क्या, ये L M three five eight, L M three five eight इसको कंट्रोल कर रहा है। इसके ड्रेन का वोल्टेज है थ्री वोल्ट और ये 1.8 आउट करता है। अगर ये 1.8 आउट नहीं करेगा तब भी बोर्ड ऑन नहीं होगा। इसके पास में एक और है जिसका इनपुट है VCC IO। VCC IO कितना होता है? VCC IO मतलब VCC IO, VTT, CPU VTT, CPU VTT कितना होता है?
Sir VTT CPU VTT sir zero point nine volt.
One point zero five, one point zero five और आउट करके ये क्या बना रहा है? VCC SA। CPU VTT से, VTT से ही VCC SA बनता है। VCC SA कितना? 0.75 से 0.95।
हाँ
ठीक। अब ये VCC IO कहाँ से बन रहा होगा? इस साइड स्विचिंग से। ठीक है, ये PL7 switching से। स्विचिंग के लिए यहाँ पे मेन मॉसफेट के ऊपर आ रहा है 12 वोल्ट, सपोर्टिंग मॉसफेट का ड्रेन मेन मॉसफेट के सोर्स से कनेक्टेड है और सपोर्टिंग मॉसफेट का सोर्स ग्राउंड है। इसको कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे एक आईसी दिया गया है, है ना, और इस आईसी को एनेबल किया जाता है पिन नंबर 7 से। नाम क्या रहता है? OC set. Pin number 7 ground नहीं होना चाहिए, इंट्रिप की तरह आप इसको समझिए, ठीक है। अगर ये पिन ग्राउंड होता है तो
सर ये आईसी क्या है? सर कंट्रोलर है सर, पीडब्ल्यूएम कंट्रोलर।
हाँ 8 लेग का होता है, डेस्कटॉप बोर्ड में कॉमन है ये। अगर इसका पिन नंबर 7 ग्राउंड होता है तो आईसी बंद हो जाएगा। बाय डिफॉल्ट इसके ऊपर जितने वैल्यू का रजिस्टर है, रजिस्टर नहीं है, इसको फीडबैक से जोड़ दिया, कुछ भी किया, वो होना चाहिए, ठीक है। मतलब इस पिन को ग्राउंड डायरेक्ट नहीं मिलना चाहिए। पी क्यू सेवनटीन देख रहे हैं आप, 7 नंबर पिन से यहाँ पे देखिए एक कैपेसिटर जुड़ा है, एक रजिस्टर जुड़ा है, इसके साथ साथ पी क्यू सेवनटीन भी जुड़ा है। और पी क्यू सेवनटीन का एक पिन क्या है, सोर्स क्या है, ग्राउंड। एन चैनल मॉसफेट है, इसका सोर्स ग्राउंड है।
ग्राउंड
अगर मैं ये पी क्यू सेवनटीन को ऑन कर दूं तो क्या होगा,
वहाँ पे ग्राउंड हो जाएगा।
सीपीयू वीटीटी बंद हो जाएगा, सीपीयू वीटीटी बंद हो जाएगा क्योंकि पिन नंबर 7 ग्राउंड हो जाएगा। और पिन नंबर 7 ग्राउंड हुआ तो सीपीयू वीटीटी नहीं बनेगा, सीपीयू वीटीटी नहीं बनेगा तब भी मेरा बोर्ड क्या होगा, ऑन होके ऑफ हो जाएगा। इसको एनेबल किससे किया गया है, VCC IO enable नाम का पिन दे दिया है। इसके नीचे फिर एक मॉसफेट लगाया है और उस मॉसफेट को ग्राउंड किया है। मतलब मुझे अगर पी क्यू सेवनटीन को बंद करना है तो पिन नंबर 1 को लो करना होगा, पिन नंबर 1 को अगर लो करना है तो P Q 801 को ऑन करना होगा।
P Q eight zero one on करना है।
अब ऑन होने के लिए इसको क्या चाहिए, VCC IO enable SEQ करके नाम है, इसके ऊपर यहाँ पे कुछ कंपोनेंट्स दिया गया है, हम ढूंढते हैं। ये रजिस्टर है जो ग्राउंड है, यहाँ पे 3 रजिस्टर है, एक रजिस्टर के ऊपर 1.8 वोल्ट आ रहा है। मतलब अगर मेरे मदरबोर्ड में 1.8 वोल्ट बन रहा होगा तो ये क्या होगा, ऑन हो जाएगा। दूसरा 1.05 वोल्ट पीसीएच दिया है, मतलब 1.05 वोल्ट पीसीएच भी अगर मदरबोर्ड में बन जाए तो भी मेरा काम चल जाएगा। और तीसरा 3 वोल्ट है, मतलब तीन दिया गया है, यूज तो कोई एक या एक ही किया गया होगा, है ना। मतलब तीनों में से कोई भी सर्किट इसमें यूज किया जा सकता है। मदरबोर्ड में थ्री बनेगा तब भी ये ऑन हो जाएगा, दूसरा भी बनेगा तब भी ऑन हो जाएगा। फिलहाल चलते हैं आगे, इतना ही देखते हैं। इसके बाद अगर कोर नहीं बना तब भी बोर्ड मेरा ऑन होके ऑफ हो जाएगा। तो सबसे आसान क्या होता है, जब भी बोर्ड ऑन होके ऑफ होता है, है ना, आपने एस एम पी एस वगैरह चेंज वगैरह करके देख लिया है, प्रोसेसर चेंज करके देख लिया है, रैम चेंज करके देख लिया है ना, रैम निकाल के भी देख लिया कि भाई रैम शॉर्ट होगा, हो सकता है, मतलब जो भी आप कर सकते थे कार्ड लेवल पे वो आपने करके देख लिया। बोर्ड पे जब बारी आती है तो सबसे पहले करना होता है जितने वन बाय वन सभी सप्लाई को चेक करना है। लैपटॉप हो या डेस्कटॉप हो, ऑन होके ऑफ होने का सीधा मतलब है वन बाय वन सभी सप्लाई चेक करो, कौन सा सप्लाई बन रहा है, कौन सा सप्लाई नहीं बन रहा है।
सर उसको एस एम पी एस को डायरेक्ट करके चेक करेंगे?
नहीं, पावर बटन प्रेस किया चेक कर लिया, पावर बटन प्रेस किया चेक कर लिया, पावर बटन प्रेस किया चेक कर लिया, वन बाय वन।
नहीं एक सेकंड के बिलो अगर ऑन हो के ऑफ हो रहे हैं तो सर
मैक्सिमम रेंज पे सेट करेंगे मल्टीमीटर को।
वोल्टेज आएगा, वोल्टेज आएगा, या फिर आप मल्टीमीटर चेंज करना होगा आपको, मल्टीमीटर लेना होगा जिसमें मैक्सिमम का ऑप्शन दिया गया हो।
ओके ओके सर
यहाँ पे मल्टीमीटर है वो निकालिएगा। उस रेड वाले में नहीं है ना, उस रेड वाले में नहीं है ना।
वो कितने का है सर?
देखिए मैक्सिमम रेंज जो रहता है वो मैं दिखाता हूँ आपको।
हाँ सर।
जैसे मैं भी जो मैं भी मल्टीमीटर यूज़ कर रहा हूँ U T sixty one B है ना, ये पीसी से कनेक्ट हो जाता है, U T sixty one B, ठीक है।
वो कितने का आएगा सर मल्टीमीटर? ओके।
U T sixty one B ये तो दिखाई नहीं रहा इस मल्टीमीटर को, यहाँ पे आ रहा है। ये मल्टीमीटर है, लेकिन ये थोड़ा कॉस्टली है, लगभग सैंतीस सौ अड़तीस सौ चला जाता है इसका रेट, ठीक है। ये पीसी के साथ कनेक्ट होता है, यहाँ पे लिखा है ना USB interface R S two three two C U S B, तो ये यूएसबी के थ्रू पीसी से कनेक्ट हो जाता है। इसी के थ्रू मैं आपको स्क्रीन दिखाता हूँ मल्टीमीटर का। तो इसमें यहाँ पे मैक्स और मिनी का एक बटन मिल जाता है, यहाँ पे यूएसबी इंटरफेस कनेक्ट होता है, ये मैं यूज़ कर रहा हूँ, है ना,
इसमें और अच्छा सॉफ्टवेयर भी है इंस्टॉल करना है
हाँ सॉफ्टवेयर के थ्रू। लेकिन आपने पीसी में कनेक्ट करना नहीं है, तो आपको यूज़ करना है ये, ये 2000 के रेंज का है, इसमें भी आपको मैक्सिमम मिनिमम रेंज मिल जाता है,
ओके।
है ना।
हमको जो भेजे हैं उसमें तो नहीं है ना सर?
कौन सा है मॉडल चेक करिए,
कल तो ऑफिस में रखा हुआ है सर।
यूनिट का होगा आपका U T thirty nine C,
कुछ है।
U T thirty nine C plus होगा।
जैसे ये है ना, इसमें मिल जाता है मेरे को मैक्सिमम का बटन, लो रेंज में इसमें आ जाता है। ये ब्लूटूथ से मोबाइल से कनेक्ट हो जाता है ब्लूटूथ के थ्रू।
अच्छा, मोबाइल में भी देख सकते हैं सर इसका?
हम्म हम्म चेक करता हूँ मैं इसका मिनिमम और मैक्सिमम रेंज काम करता है सही से या नहीं। वैसे मैंने इसको ज़्यादा यूज़ किया नहीं है, इसी को इसी से मदरबोर्ड अभी इसको चेक करते हैं, क्योंकि वोल्टेज जो है ना वो बहुत ही कम समय के लिए आता है और चला जाता है, तो प्रॉब्लम होती है, मल्टीमीटर डिटेक्ट नहीं कर पाता ना आया था या नहीं।
नहीं, मेरे पास एक बोर्ड है सर ईसीएस का, वो एक सेकंड के लिए जस्ट ऑन हो रहा है, एक सेकंड के लिए।
हम्म हम्म अभी भी वही हो रहा है ना, फैन घूमता है बंद हो जाता है।
हाँ।
तो देखिए बटन प्रेस करूंगा फैन घूम के बंद हो जाएगा, बटन प्रेस किया फैन घूमा बंद हो गया।
हाँ सर। हम्म।
वो तो फैन का रोटेशन है जो इतना समय तक चलता रहता है, अदरवाइज फैन ऑन हो रहा है और बंद हो रहा है।
हाँ सर। मेरा तो फैन जस्ट ब्लिंक ही हो रहा है सर, मतलब मतलब थोड़ा सा हो रहा है, इतना भी नहीं घूम रहा है।
ट्वेल्व वोल्ट को डिस्कनेक्ट करके देखिए एक बार,
नहीं, वो भी चेक किया, ट्वेल्व वोल्ट को डिस्कनेक्ट करने से कुछ भी नहीं हो रहा है।
फिर भी से वही आपको वन बाय वन चेक करना होगा।
हाँ सर, हाँ।
इसको ग्राउंड
सर आईसी अगर फोर आईसी शॉर्ट रहेगा तो मेन मॉसफेट का गेट एंड सोर्स दोनों बीप करेगा ना?
गेट और सोर्स अगर बीप कर रहा है तो सभी मॉसफेट, जिसका गेट एंड सोर्स बीप कर रहा है वही मॉसफेट डैमेज है।
अच्छा, आईसी शॉर्ट होगा तो ऐसे गेट एंड सोर्स बीप करेगा ऐसे कुछ?
जैसे बहुत सारा कोर में मॉसफेट है ना, जिसका गेट और सोर्स बीप दे रहा है वो मॉसफेट शॉर्ट है।
ओके, नहीं आईसी आईसी अगर शॉर्ट होगा तो वो बीप करेगा, ऐसे कुछ नहीं है ना सर?
नहीं नहीं नहीं, अगर आईसी गेट एंड सोर्स के बीच में आईसी तो बहुत ही रेयर केस में शॉर्ट होता है। अभी ये ऑटो रेंज में है, मैं इसको वोल्टेज रेंज पे लेके चलता हूँ। कहाँ पे है जी वोल्टेज? यही है ना वोल्टेज, वोल्टेज है ये। पहले वोल्टेज में जाने के बाद ना अभी ये ऑटो रेंज में है, मतलब जब ये वन वोल्ट लेगा तो वन भी दिखाएगा, टू भी दिखाएगा, थ्री भी दिखाएगा। मैं इसको ना ऑटो रेंज करूंगा, ये एक डॉट आ रहा होगा। अभी ये टू डिजिट के बाद एक डॉट है, मतलब ये अभी मेरे को 99 का वोल्ट तक दिखा सकता है, तो इस पे सेट कर लेना है 99 पे। अभी क्या होगा, मैं इस पॉइंट पे लगा रहा हूँ, ठीक है, और पावर बटन प्रेस कर रहा हूँ। रैम के रैम रैम के ऊपर मैंने लगाया हुआ है। प्रेस किया पावर बटन, आया और चला गया, है ना। फिर से मैंने प्रेस किया, आया और चला गया। अगर मैं इसको मैक्सिमम क्लिक कर दूंगा तो जो भी ये मैक्सिमम वोल्टेज डिटेक्ट करेगा उसी के ऊपर ये आके रुक जाएगा, 1.5 पे आके होल्ड हो जाएगा। अब ये चेंज नहीं होगा मल्टीमीटर जब तक कि इससे ज़्यादा वोल्टेज ये डिटेक्ट ना कर ले। अगला चेक करते हैं, फिर से मैं इसको रिलीज़ कर दूंगा, मैक्स को प्रेस एंड होल्ड करेंगे, हट जाएगा। आगे हम चेक कर रहे हैं अब 1.05 वोल्ट। इस पॉइंट पे, इस मॉसफेट पे, इस मॉसफेट पे 1.05 चेक करते हैं, क्या ये 1.05 वोल्ट पीसीएच बनाता है। तो सेम मेरे को करना होगा, प्रेस किया मैंने पावर बटन। अब देखिए यहाँ पे मेरे को कंफर्म नहीं हो पाया ना, मल्टीमीटर में बहुत कम समय के लिए वोल्टेज आया और चला भी गया। प्रेस किया, आया और चला गया। तो मैं यहाँ पे मैक्सिमम अगर क्लिक कर दूंगा तो मिनिमम 1.05 आना चाहिए, 1.05, 1.2 चलेगा। प्रेस किया मैंने पावर बटन, यहाँ पे आ रहा है 1.29, मल्टीमीटर होल्ड है मेरा, 1.29 आ रहा है इस पॉइंट पे। फिर से मैंने प्रेस किया, अभी फिर से ये 1.29 आया था, मतलब मैं मान लेता हूँ कि 1.05 भी ठीक है। तो मैक्सिमम में यही रहता है कि हम होल्ड करवा सकते हैं मल्टीमीटर को। अगर बहुत कम समय के लिए बोर्ड ऑन हो रहा है तो डिटेक्ट कर लेगा मल्टीमीटर, फिर आप आराम से कंफर्म हो सकते हैं वोल्टेज आया भी था या नहीं। मैक्रो में चलते हैं, चेक करते हैं। अभी मैंने क्या क्या चेक कर लिया है बोर्ड व्यू के साथ। Board view, board view, macro plus PDF, PDF में एक और ऐड कर देते हैं बीआरडी को। Board view, board view, board viewer, board viewer. चलिए अभी चेंज नहीं हुआ उसमें, पीडीएफ आ रहा है, ठीक है। देखिए अभी मैंने इस पॉइंट पे चेक किया था, इनपुट 1.5 ओके है, आउटपुट में 1.2 समथिंग वोल्ट है, मैं मान लेता हूँ चलो ठीक है। PQ702 पे 1.2 ही आएगा। जो येलो ब्लिंक हो रहा है मतलब ये ये इस पिन से कनेक्टेड है, ठीक है। बोर्ड में जहां जहां येलो ब्लिंक हो रहा है ये रजिस्टर भी उसी के साथ कनेक्टेड है, ओके।
हाँ सर। हाँ सर, हाँ।
अब इसके आउटपुट में पिन नंबर थ्री पे भी बनना चाहिए 1.05, 1.2, 1.1 कुछ भी, है ना।
कंफर्म होते हैं ये बन रहा है या नहीं। अगर ये बन रहा होगा फिर हम आगे चलेंगे 1.8 की ओर। तो पी क्यू सेवन ज़ीरो टू का स्टेटस लेते हैं क्या है। ये पीछे छिपा हुआ है, ये इस पॉइंट पे चेक करते हैं क्या वोल्टेज आता है। प्रेस पावर बटन, 1.07 आया था, ठीक है। अब आप लोग को दिखा नहीं होगा शायद, तो मैं इसको मैक्सिमम रेंज पे सेट कर देता हूँ ताकि वो जो भी वोल्टेज डिटेक्ट करेगा होल्ड रहेगा, फिर आप कंफर्म हो पाएंगे। आ गया 1.07, ठीक है। मतलब जो अभी हमने वोल्टेज चेक किया वो भी ओके है। 1.07 भी मेरा ओके है। तीन वोल्टेज मैंने चेक किया, तीनों के तीनों ओके है। याद रखिएगा बायोस करप्ट है तब भी बोर्ड ऑन होके ऑफ होगा। तो रैम मेरा okay, P Q seven zero one okay, one point zero five okay, ठीक। एक और होता है 5 वोल्ट डुअल, है ना, 5 वोल्ट से 5 वोल्ट, 5 वोल्ट स्टैंड बाय से 5 वोल्ट पे शिफ्ट करता है वो 5 वोल्ट डुअल। अगर 5 वोल्ट डुअल में दिक्कत आएगा तो भी बोर्ड ऑन होगा, लोड लेगा और ट्रिप कर जाएगा। तो वो खैर आगे की बात है, पहले जो अभी हमें दिख रहा है इधर सामने उसको कंफर्म करते हैं।
Sir five volt dual mostly RAM के पास ही रहेगा ना सर?
हाँ, रैम के पास ही यहाँ पे ही रहता है। ये जो देख रहे हैं ये एरिया, इधर ही 5 वोल्ट डुअल होगा, है ना, ये 5 वोल्ट डुअल, क्योंकि जब लोड पड़ेगा बोर्ड में तो ज़्यादा पावर का जरूरत है और स्टैंड बाय ज़्यादा एम्पियर देता नहीं है, है ना, तो ट्रिप होने का चांसेस रहता है।
हाँ। हाँ।
फिलहाल आगे चलते हैं। अब हम लोग आ गए 1.8 की तरफ। 1.8 पिन नंबर 1, पिन नंबर 1, पिन नंबर 1 के साइड देखते हैं, मतलब P Q four zero four one one का ड्रेन 3.3 आना चाहिए, उसके बाद आउटपुट में 1.8 होना चाहिए। इसको चेक करते हैं और कंफर्म करते हैं। पी क्यू फोर वन वन इसका स्टेटस लेते हैं क्या है। हम्म, लिखा हुआ नहीं आता है, हाँ तो ठीक है, फिर अब स्क्रीन करके करेंगे। अब लिखा हुआ आएगा ना, ठीक है, पहले बताना था ना। अभी लिखा हुआ आ रहा है ना आप लोगों को, P Q four one one, pin two, three point three, N channel MOSFET, MOSFET का नंबर, ठीक है।
हाँ सर आ रहा है।
स्क्रीन शेयर में ये आता है और स्क्रीन शेयर अगर नहीं करते हैं, विंडो शेयर करते हैं तो नहीं आता है। पी क्यू फोर वन वन है और पी क्यू फोर वन टू है, ठीक है। P Q four one one pin number three पे, इसके ड्रेन पे आना चाहिए थ्री वोल्ट और थ्री पॉइंट थ्री और सोर्स से आउट होना चाहिए वन पॉइंट एट। इसको चेक करते हैं और कंफर्म करते हैं। तो ये मेरे को मिलेगा, ये रहा है ना, ये ये दोनों, और इसको कंट्रोल करने के लिए ये एलएम लगा हुआ है। इसको चेक करते हैं। पी क्यू फोर वन वन, इस पॉइंट पे थ्री पॉइंट थ्री आना चाहिए। Press power button, multimeter three point three nine तक जाके होल्ड हो गया, मतलब थ्री पॉइंट थ्री इस पे आ रहा है। हटाते हैं इसको ऑटो रेंज से। इसके आउटपुट में, इसके आउटपुट में वन पॉइंट एट होना चाहिए अप्रॉक्स। प्रेस पावर बटन, 1.83, मतलब 1.8 भी ओके है। 1.8 जो है वो क्या है, ओके है। मेरे को अभी तक सब कुछ ठीक मिला। अब इसके बाद क्या चेक करना है, इसके पास में जो है ये पास में पी क्यू फोर वन टू, इस पी क्यू फोर वन टू के ड्रेन पे, पी क्यू फोर वन टू के ड्रेन पे 1.8 आएगा। नहीं आया, टच नहीं हुआ होगा सही से, फिर से प्रेस करते हैं। सॉरी, सीपीयू वीटीटी आएगा। क्या आएगा? सीपीयू वीटीटी, वीसीसीआईओ। पी क्यू फोर वन टू के ड्रेन पे कितना आना चाहिए? 1.05 वोल्ट सीपीयू वीटीटी। तो वो चेक करते हैं आ रहा है या नहीं। फिर से प्रेस किया अपने पावर बटन, यहाँ पे कुछ भी मिल रहा है क्या मल्टीमीटर में?
अच्छा ये वीसीसी ऐसे बनाएगा ना सर?
हाँ, वीसीसी आते तो, तो सीपीयू वीटीटी आना चाहिए इस पे। सीपीयू वीटीटी नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा ना, मैंने बार बार प्रेस किया इसको, नहीं आया। जब ये सप्लाई नहीं आ रहा है तो डाउट हो गया कि भाई इसमें कुछ ना कुछ दिक्कत है इस सप्लाई में।
सर सर यहाँ पे एक रेसिस्टर शायद था सर।
बोर्ड व्यू में ले चलता हूँ मैं एक बार। चलिए, ये पी क्यू फोर वन टू जो है इसके ड्रेन पे आना चाहिए था वी सी सी आई ओ, जो कि आ नहीं रहा है, और ये V C C I O direct coil से आउट होके जा रहा है, मतलब कॉइल पे वोल्टेज नहीं बन रहा, सीपीयू वीटीटी नहीं बन रहा। जब सीपीयू वीटीटी नहीं बन रहा है तो फिर बोर्ड आगे जाएगा नहीं, बोर्ड आगे जाएगा नहीं तो सीधा सा बात होता है जहां पे वोल्टेज मिस हुआ वहां से मदरबोर्ड ट्रिप कर जाएगा। तो ट्रिप हो जा रहा है, प्रॉब्लम हमें मिल चुका है, वीसीसी आईओ में प्रॉब्लम है। अब हम यहाँ पे इंजेक्ट करके भी देख सकते हैं, अगर एनेबल वगैरह का दिक्कत होगा,
सर ये PQ412 के बगल में एक रेसिस्टर था ना सर?
नहीं नहीं एनेबल के, एनेबल के पिन पे है, एनेबल के पिन पे है, सेवन नंबर पे एनेबल पे कंपोनेंट दिया गया है।
हाँ वो वाला।
अभी जैसे वीसीसी सीपीयू वीटीटी नहीं बन रहा है तो हम एक्सटर्नल डीसी का यूज करके इंजेक्ट करके ट्राई कर सकते हैं। अगर सपोर्टिंग मॉसफेट शॉर्ट वॉट नहीं है तो मैं म्यूट कर देता हूँ एक बार। अगर सपोर्टिंग मॉसफेट वगैरह शॉर्ट नहीं है तो फिर हमें कुछ ना कुछ रिजल्ट मिल जाएगा, अदरवाइज आगे तो हमें करना ही है, अनेबल वगैरह तो चेक करना ही है क्या है नहीं है। चलिए, तो पी क्यू फोर वन टू के ऊपर वन पॉइंट वन या फिर वन पॉइंट टू इंजेक्ट करेंगे। वैसे वो होता वन पॉइंट जीरो फाइव है, लेकिन बोर्ड ऑन होगा तो थोड़ा वोल्टेज ड्रॉप लेगा, कोई इशू नहीं है, थोड़ा सा वोल्टेज ज़्यादा इंजेक्ट करेंगे। तो एक्सटर्नल डीसी ऑन करता हूँ, स्क्रीन शायद आ ही रहा होगा एक्सटर्नल डीसी का। स्क्रीन शेयर स्टॉप हो गया, right click screen share, zoom कहाँ चला गया, zoom, screen share, screen share, share, screen आ गया होगा मेरे ख्याल से वापस।
हाँ।
हाँ सर, हाँ।
पी क्यू फोर वन टू पे ट्राई करते हैं। डीसी को वन पॉइंट वन पे मैंने लगाया हुआ है, इसके ऊपर डाल रहा हूँ और बोर्ड को ऑन करके देखते हैं, हो जाता है तो ठीक है, नहीं होता है तो वैसे तो हमें अनेबल पिन वगैरह चेक करना ही है। प्रेस किया मैंने पावर बटन, मेरा बोर्ड है कंटिन्यू ऑन है, बोर्ड क्या है कंटिन्यू ऑन है। देखिए फैन चल रहा है, ये चल रहा है ना, यहाँ पे एस एम पी एस का फ़ैन कंटिन्यू चल रहा है। प्रोसेसर हिट नहीं है, बिल्कुल नॉर्मल है। रैम वगैरह मैंने लगाया हुआ नहीं है अभी इसमें, खैर कोई नहीं। देखिए बोर्ड क्या है, कंटिन्यू ऑन है। अभी अगर मैं वोल्टेज चेक करूं तो इसके ड्रेन के ऊपर जो मैंने डाल रखा है वो वोल्टेज ड्रॉप हो गया, 0.9 हो गया, और इसके आउटपुट में 0.9 के आसपास पास कर रहा है, मतलब वी सी सी एस से बन रहा है। क्या कोर वगैरह कुछ बना इसमें? तो इसका कोर भी बन गया, 1.4 वोल्ट कोर जो है वो भी बन चुका है। कोर के साथ साथ सारा सप्लाई बन गया ग्राफिक्स को छोड़ के। तो खैर ग्राफिक्स बाद में भी बनेगा, चलेगा। कोर वगैरह सब बन गया है, मतलब पूरा बोर्ड जो है वो ऑन है, ठीक है। प्रोसेसर थोड़ा थोड़ा है, मतलब रैम तो लगा नहीं है तो प्रोसेसिंग कुछ हो नहीं रहा। एक बार प्रोसेसर लगाते हैं, उसके बाद चेक करते हैं प्रोसेसर के साथ। अभी मैंने हटाया, हटाते ही बोर्ड बंद हो गया, ठीक। तो लैपटॉप केस में भी ऐसे ही करते हैं,
ग्राफिकल पर कितना आना चाहिए?
कुछ भी आएगा ग्राफिक्स पे नहीं भी बनाए तो कोई इशू नहीं है, जब विंडो आएगा तो बनेगा। मतलब ज़रूरी नहीं है कि ग्राफिक्स पे पहले बने तभी डिस्प्ले आएगा, ऐसा नहीं है। रैम दीजिए, अरे ये कैसा रैम दिए, कोई ढंग का दीजिए जिस पे ओके वगैरह कुछ लिखा हो।
ओके।
इस डब्बे में देखिए कोई उसमें देखिए मेरा दोस्त जो भेजा है उसमें कोई रैम है। रैम लगा के इंजेक्ट कर देंगे और उसके बाद बोर्ड को ऑन करेंगे। ऑन किया है, हम्म ये रैम चलेगा। डी डी आर थ्री। लैपटॉप पे भी सेम रहता है, जब ऑन ऑफ होता है कंफर्म नहीं हो पाते कौन सा वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है, तो वन बाय वन सभी पे इंजेक्ट करके ट्राई कर लेते हैं। अभी हम लोग पहले जो वोल्टेज मिसिंग है उसका सर्किट रिपेयर करेंगे, उसके बाद आगे कुछ करेंगे। कोई और प्रोसेसर है क्या?
1.2 पे ऑन होके ऑफ हो रहा है, 1.1 पे भी ऑन ऑफ हो रहा है। सेकेंड जनरेशन का कोई और प्रोसेसर दीजिए तो, सेकेंड और थर्ड
ये मॉस सेल के बाजू में जो मॉसफेट है वो किसका मॉसफेट है सर वो?
दोनों में से कोई भी। ये VCCSA का,
उधर साइड जो है सर एक मॉसफेट लगा हुआ है तो।
ये, ये फैन का, चेसिस फैन।
अच्छा।
चलिए पहले इसका सर्किट जो है उसको रिपेयर कर लेते हैं, उसके बाद आगे देखते हैं। अरे ये सेकंड नहीं है, ये सेकंड है, कोटिड्यू पकड़ा रहे हैं और सेकंड कह रहे हैं इसको। सीपीयू वीटीटी नहीं बन रहा है, सीपीयू वीटीटी को पहले रिपेयर करते हैं, उसके बाद आगे चेक करेंगे कुछ। हम्म, three point three, one point eight, CPU VTT missing है। तो सीपीयू वीटीटी को रिपेयर करते हैं, उसके बाद आगे चेक करते हैं। सीपीयू वीटीटी का कंपोनेंट मेरे को यहीं से दिख रहा है, तो जो कंपोनेंट ऊपर से दिख रहा है उसको एक्सप्लोर कर लेते हैं, उसके बाद आगे देखते हैं। अभी सीपीयू वीटीटी नहीं बन रहा। सीपीयू वीटीटी, सीपीयू वीटीटी का बर्थ प्लेस पे अगर जाएंगे, पी एल सेवन इसका बर्थ प्लेस है। पी एल सेवन जो बर्थ प्लेस है इसके मॉसफेट को कंट्रोल किया गया है पी यू सेवन से। पी यू सेवन का पिन नंबर सेवन एनेबल पिन है, अगर ये एनेबल नहीं होगा तो कभी भी आउटपुट नहीं बनेगा। इसको सप्लाई नहीं मिलेगा तब भी नहीं बनेगा। सप्लाई है इसका पिन नंबर फाइव, मतलब इस आईसी को चेक करना होगा। पहले हम इसका एनेबल ही चेक करेंगे। एनेबल का पिन जो है हम पी क्यू सेवन के ऊपर चेक कर सकते हैं। पी यू सेवन के ऊपर देखिए यहाँ पे एक रजिस्टर लगा है, रजिस्टर के ऊपर वी सी सी आई ओ का पिन दिया गया है, वी सी सी आई ओ के नाम से। और ये रजिस्टर है और एक कैपेसिटर है और कोई भी कंपोनेंट इसके साथ कनेक्टेड नहीं है पूरे बोर्ड से। मतलब इसके साथ एक रजिस्टर और एक कैपेसिटर लगा के ग्राउंड किया गया। मतलब मुझे इस पिन से कोई मतलब नहीं है, इस पिन पे क्या वोल्टेज है और क्या वोल्टेज नहीं है, बस मुझे ये मतलब है ये पिन ग्राउंड ना हो। तो पी क्यू सेवन के ड्रेन के ऊपर zero one two three something मिलेगा, मतलब वन वोल्ट के आसपास ही मैं उसको ओके मान के आगे चला जाऊंगा।
और इसके गेट के ऊपर वोल्टेज कुछ भी नहीं होना चाहिए, पी क्यू सत्रह के गेट पे कोई वोल्टेज नहीं होना चाहिए, अदरवाइज ऑन हो जाएगा, तो गेट पे कोई वोल्टेज ना हो। चेक करते हैं, वो पी क्यू जो है इस पॉइंट पे है, ये रहा। तो इस दोनों को चेक करते हैं क्या स्टेटस है इस दोनों का। इसके ड्रेन के ऊपर वोल्टेज होना चाहिए, ये ग्राउंड नहीं होना चाहिए। प्रेस पावर बटन करता हूँ मैं, प्रेस किया, इस पर कोई भी वोल्टेज नहीं आया। इसके गेट पे वोल्टेज नहीं होना चाहिए, फाइव वोल्ट है, प्रेस पावर बटन करने से ये फाइव वोल्ट चला जाना चाहिए, जो कि नहीं गया। कंफर्म करने के लिए मैं मल्टीमीटर को मिनिमम रेंज पे सेट कर देता हूँ। अगर मिली सेकेंड के लिए भी वोल्टेज यहाँ पे गायब होगा तो मल्टीमीटर डिटेक्ट करेगा। मल्टीमीटर कुछ भी चेंज नहीं कर रहा है, मतलब इस पे वोल्टेज लो हो ही नहीं रहा है। थोड़ा सा लो हुआ, मतलब जीरो पॉइंट जीरो जीरो वन पर कोई मतलब नहीं बनता इसका, मतलब ये ऑन नहीं हो पाया। अगर ये ऑन नहीं हो पाया, सॉरी ऑफ नहीं हो पाया, पी पिन नंबर वन पे वोल्टेज <coughs> पी यू वन पे वोल्टेज नहीं होना चाहिए था, जो है मतलब होना चाहिए था, पावर बटन प्रेस करने से चला जाना चाहिए था, लेकिन गया नहीं। क्यों नहीं गया? क्योंकि P Q eight zero one on नहीं हो पा रहा है। P Q eight zero one अगर ऑन होता तो इसका गेट ग्राउंड हो जाता है ना। P Q eight zero one on नहीं हो पा रहा है, इसका पिन नंबर वन अगर हम चेक करेंगे तो पिन नंबर वन क्या होना चाहिए, पावर बटन प्रेस करने से हाई होना चाहिए। इसके ऊपर कौन कौन सा कंपोनेंट है, एक ये तो ग्राउंड है रजिस्टर, इसको छोड़ते हैं। यहाँ पे एक दो तीन कंपोनेंट है, इस तीनों में से देखते हैं बोर्ड पे लगा कौन सा है। तो इसके गेट के साथ ये गेट है, इसके गेट के साथ तीन कंपोनेंट दिखाया गया है। तो एक दो तीन, पहला नहीं है, दूसरा लगा हुआ है, पहला गायब है, दूसरा लगा है, तीसरा भी गायब है, मतलब सेकेंड वाला जो है वो लगा हुआ है, है ना। चेक करते हैं ये सेकेंड वाला क्या है, वापस आते हैं, ये सेकेंड वाला लगा हुआ है, इसके एक पिन पे मैं चेक करूं तो लिखा है 1.05 वोल्ट पीसीएच, मतलब जैसे ही मैं पावर बटन प्रेस करूंगा 1.05 वोल्ट पीसीएच बनेगा, और इसके बनते ही क्या बन जाएगा, वीसीसी आईओ enable P Q eight zero one के गेट को हाई करेगा, जिससे P Q eight zero one on हो जाएगा। ऑन होने से इसका ड्रेन सोर्स के साथ कनेक्ट होगा, मतलब ग्राउंड हो जाएगा। पी क्यू सेवनटीन का गेट ग्राउंड हो जाएगा, जिसके वजह से पी क्यू सेवनटीन ऑफ हो जाएगा। ऑफ होने से पी यू सेवन को एनेबल मिल जाएगा और मेरा काम बन जाएगा। तो अभी मैं क्या चेक करूंगा, इस रजिस्टर के दोनों साइड वोल्टेज का स्टेटस। अगर यहाँ पे वोल्टेज मिसिंग होगा तो आप चाहें तो 1.05 वोल्ट से जंपर मार सकते हैं। अगर उतना नहीं करना है तो यहाँ पे पी आर एट जीरो वन जो है इसको एक जंपर के थ्रू कनेक्ट कर दीजिए, बस खत्म। पहले चेक करते हैं पी आर एट जीरो वन, इस तीनों में से कोई भी होगा तो मेरा काम बन जाएगा। तो मेरे लिए सबसे आसान है 3.3 से जंपर मारना, पास में है ही, जंपर लगाएंगे काम बन जाएगा। फिलहाल इसको चेक करते हैं पी आर एट जीरो क्या है, थ्री एट जीरो थ्री के दोनों साइड क्या स्टेटस है। मैक्रो ये है, इसके इस साइड क्या है स्टेटस चेक किया जाए। Press power button, board on हुआ, 1.07 आया था। मल्टीमीटर को मैक्सिमम रेंज पे सेट करता हूँ, मैंने पावर बटन प्रेस किया, 1.07 आया, जो मल्टीमीटर में अभी आप देख पा रहे होंगे। इसको मैं बंद कर दे रहा हूँ, बंद हो गया मल्टीमीटर। इसके दूसरे साइड ये वोल्टेज पास होना चाहिए, मतलब इस पॉइंट पे। अब मैं फिर से पावर बटन प्रेस कर रहा हूँ, फिर से मैंने पावर बटन प्रेस किया, 1.07 आपने फिर से मल्टीमीटर में देखा होगा, मतलब ये अभी भी पास हो रहा है। अब ये पास किया हुआ वोल्टेज इस मॉसफेट के गेट तक आना चाहिए, तो गेट के ऊपर मैं चेक करता हूँ आ रहा है या नहीं। फिर से किया मैंने प्रेस, 1.06 आ रहा है, 1.06 आ रहा है। देखिए यहाँ पे मल्टीमीटर मैक्सिमम रेंज पे है, प्रेस पावर बटन, 1.06 आ रहा है, 1.07 आ, आ रहा है, तो फिर ये मॉसफेट ऑन होना चाहिए था। अगर ये ऑन हो रहा है तो इसके ड्रेन का वोल्टेज ग्राउंड हो जाना चाहिए। तो 5 वोल्ट इसके ड्रेन पे है, मैं इसको मिनिमम रेंज मिनिमम रेंज पे सेट कर देता हूँ। अगर यहाँ पे वोल्टेज का कोई भी ड्रॉपिंग आएगा मुझे दिख जाएगा, लेकिन ये कभी भी ऑन हो ही मतलब पाया, मतलब मेरे केस में क्या निकल रहा है, कहीं ना कहीं ये मॉसफेट डैमेज है। ये क्या नहीं कर रहा, ये इनपुट को आउटपुट से कनेक्ट नहीं, ड्रेन को सोर्स के साथ कनेक्ट नहीं कर रहा। एक बार मैं इसको 3.3 से शॉर्ट करके देखता हूँ, हो सकता है मॉसफेट सही से ऑन नहीं हो पा रहा है, 3.3 से करने से ऑन हो जाए। तो 3.3 के साथ शॉर्ट करना है, इस दो पिन को शॉर्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए ये दो पिन, मतलब अभी मैं इसको 3.3 से कंट्रोल करवाना चाह रहा हूँ। अभी मैं फिर से पावर बटन प्रेस करता हूँ, शायद 3.3 से काम बन जाए मेरा। अभी भी नहीं बना, मतलब सीधा रिजल्ट निकल के आता है कि सबसे पहले तो मेरे को ये मॉसफेट चेंज करना ही पड़ेगा। ये छोटा सा जो है ये डैमेज है, इसको चेंज करने के बाद ही मेरे को कुछ रिजल्ट मिल पाएगा। इसको चेंज करते हैं, किसी भी एन चैनल के साथ इसको चेंज कर देंगे।
उस, उस पर मॉसफेट ओपन हो गया है।
क्या कह रहे हैं? हाँ मॉसफेट ओपन है, गेट का स्टेटस सही है, लेकिन ये ड्रेन के वोल्टेज को ग्राउंड नहीं कर रहा।
इसको इसको शॉर्ट करके भी तो देख सकते हैं ना सर।
मैं सीक्वेंस नहीं बन पाएगा ना, बोर्ड का जो सीक्वेंस होता है। वैसे शॉर्ट करके देख सकते हैं, लेकिन डिस्प्ले वगैरह देने में इशू कर सकता है। वीटीटी पहले ही बन जाएगा, जो कि बाद में बनना चाहिए था। फिलहाल देखिए मैं इसके गेट पे ना डीसी मशीन से दे रहा हूँ वोल्टेज। क्या हो रहा है? डीसी मशीन एम्पियर ले रहा है, डीसी मशीन एम्पियर ले रहा है, मतलब कहीं ना कहीं ये गेट और सोर्स के बीच में शॉर्ट हो चुका है। अगर ये ओके है तो ये अपने ड्रेन को अभी तो कम से कम ड्रॉप कर दे, जब मैं डीसी से पावर दे रहा हूँ इसको। अभी भी ये वोल्टेज, अब ये वोल्टेज को ड्रॉप कर रहा है, 1.38 कर रहा है, लेकिन डीसी मशीन में एम्पियर देके ले रहा है, है ना। डीसी मशीन एम्पियर ले रहा है, मतलब ये गेट और सोर्स के बीच में शॉर्ट है। गेट पे जो भी वोल्टेज देते हैं वो सोर्स पे जाता है, मतलब ग्राउंड की ओर जाता है। अभी इसके ड्रेन का वोल्टेज ग्राउंड हुआ है नहीं हुआ है, हटाते हैं हम इसको चेंज ही करना ज़्यादा बेटर ऑप्शन है हमारे लिए। इसको चेंज करते हैं या फिर इस, इसको ग्राउंड कर देते हैं, यहाँ से यहाँ पे ग्राउंड करते हैं, या फिर इसके ऊपर वाले को ही अगर हम निकाल दें, इसको ही निकाल दें तो सारा खेल ही ख़त्म हो जाएगा कंट्रोलिंग का, कंट्रोल ही नहीं हो पाएगा ना। तो चेंज बाद में करेंगे, एक बार ऑप्शन लेते हैं निकालने का, निकाल के देखते हैं क्या होता है।
इनेबल, इनेबल को ग्राउंड मिलेगा सर।
एनेबल को ग्राउंड नहीं मिलेगा ना, इसको निकाल देंगे तो एनेबल ग्राउंड नहीं हो पाएगा ना कभी भी।
हाँ हाँ यस।
अब हमने इसको निकाल दिया, ये आईसी को एनेबल को ग्राउंड कर रहा था, अब ये ग्राउंड कर ही नहीं पाएगा जैसा नॉर्मली करते हैं, है ना। परसों भी यही किए थे ना शायद,
हाँ वो लैपटॉप में।
नहीं नहीं डेस्कटॉप पे, डेस्कटॉप पे भी। अभी ऑन करके देखते हैं क्या है इसका स्टेटस, क्या कहता है ये बोर्ड। प्रेस किया मैंने पावर बटन, बोर्ड ऑन हो गया, थोड़ा समय के लिए ऑन रहा, फिर ये ऑफ हो गया, ये फिर से ऑन हुआ है और अभी ये ऑन है। रिस्टार्ट हुआ मतलब कहीं ना कहीं बोर्ड ओके है, डिस्प्ले देने के कंडीशन में है। ऑन होता है, कुछ देर चलता है, मतलब दो चार राउंड चल के फिर ऑफ होके ऑन हो गया, मतलब ठीक ठाक है मेरा सब कुछ। अभी वोल्टेज का स्टेटस देखिए, जिस पॉइंट से मैंने निकाला हुआ था ना, ज़ीरो पॉइंट एट एट बन रहा है, ठीक है। C P U V T T proper है 1.05, वी सी सी एस से भी प्रॉपर है। अभी मैं चाहूँ तो ऐसे भी छोड़ दूंगा तब भी मेरा काम बन जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, लेकिन फिर नीचे का मॉसफेट चेंज करना होगा, है ना। तो नहीं भी लगाएंगे तब भी चलेगा, लगाएंगे तब भी चलेगा। जितना सप्लाई है सारा सप्लाई बन रहा है, और वो भी स्टैंडर्ड जो होता है वो ओके वाला बन रहा है, है ना। सारा सप्लाई ठीक है, किसको छोड़ के, ग्राफिक्स को छोड़ के, तो ग्राफिक्स बाद में भी बनेगा, चलेगा। प्रोसेसर जो है नॉर्मल हीट हो रहा है, पहले हमने इंजेक्ट करके एनेबल किया था। इंजेक्ट करने से क्या होता है, ऑन तो हो जाता है लेकिन एक सीक्वेंस जो होता है बोर्ड का वो तो बिगड़ जाता है ना। पहले बनना चाहिए स्टेप बाय स्टेप, लेकिन इंजेक्ट करने का मतलब है कि पहले ही C P U V T T हम बना दे रहे हैं। बोर्ड तो ऑन रह जाता है लेकिन डिस्प्ले हर बार दे दे ऐसा ज़रूरी नहीं है। इंजेक्ट करने से वेरीफाई करने के लिए ठीक रहता है कि हाँ हमने वेरीफाई कर लिया कि मेरे बोर्ड में इसी सप्लाई का इशू है। अभी रैम लगाते हैं और ये बोर्ड कहीं ना कहीं डिस्प्ले दे देगा। प्रेस पावर बटन, बोर्ड बंद हो गया ऑन होके, और ये फिर से ऑन होगा, मतलब डिस्प्ले देगा। अरे फैन नहीं चल रहा है इसका, देखिए ये फैन टूटा हुआ क्यों देते हैं हर बार, जाम भी है ये। देखिए यहाँ पे ऑन करूँगा मैं, ऑन हुआ, फिर ये ऑफ हो गया, हो गया, और फिर से ऑन होगा अपने से, हो गया ऑन, मतलब डिस्प्ले दे दिया। डल में होता है ना जैसे दो चार बार रिस्टार्ट होता है रिपेयर करने के बाद, मतलब सीमोस रीसेट करने के बाद। यूएसबी तो बड़ा टाइट है, यूएसबी में ही लगा रहा हूँ या फिर लैन में लगा रहा हूँ मैं, लैन में लगा रहा था।
बड़ा टाइट है।
हाँ वो लैन में जा रहा था। कीबोर्ड लाइए, कीबोर्ड में देखें डिस्प्ले आता है कि नहीं। प्रोसेसर तो ठीक ठाक हीट हो रहा है। कीबोर्ड लगाए कहाँ है जो आप बटन प्रेस कर रहे हैं, दीजिए कीबोर्ड। यूएसबी कितना सारा है इसमें।
चलिए चेक करते हैं ऑन करके। अगर नहीं आता है तो एक बार बायोस क्लीन करेंगे, फ्लैश करेंगे, रैम भी चेंज करके देख लेंगे। आया क्या? नहीं आया ना? नहीं आया। प्रोसेसर तो ठीक ठाक हीट हो रहा है, प्रोसेसर भी डैमेज हो सकता है। देखिए दूसरा प्रोसेसर है, दूसरा प्रो... इसमें क्यों देख रहे हैं? इसमें आप चार बार देख चुके हैं, नहीं है इसमें प्रोसेसर, पहले से नहीं पता है आपको। उधर डब्बे, उधर जो बोर्ड रखा है उस बोर्ड में देखिए ना, है नहीं, ये फोर्थ जनरेशन है।
सर सेवेंटी सेवन का बोर्ड है, फोर्थ जनरेशन लगेगा क्या?
नहीं नहीं, थर्ड लग जाएगा। आ गया डिस्प्ले।
हाँ वही है।
ये प्रोसेसर जो है ना नेक्स्ट जेन, आप कनेक्टेड है ना, आपका ये प्रोसेसर सस्पेक्टेड है क्योंकि इसके साथ डिस्प्ले नहीं आया, इसके साथ डिस्प्ले आ गया।
डीएसओ में देख सकते हैं इस तरह से, इस तरह से आ रहा है ना। अभी मैं बोर्ड को बंद कर रहा हूँ, पावर डिस्कनेक्ट, और वो चला जाएगा। चला गया, रिमूव्ड। कनेक्ट करूँगा और बोर्ड ऑन करूँगा तो फिर से वो कनेक्टेड आ जाएगा लिख के। आ गया यूएसबी कनेक्ट, तो ओके है, ये बोर्ड बन गया।
सर सर
मतलब क्या कर रहे हैं आप, आपको इतना नहीं पता है कि फोर्थ जनरेशन मतलब प्रोसेसर कैसे बताए थे ना जी उस दिन, आप, आप लोग को भी करवाए थे, ये फिर से किए थे ना,
सर मैं पूछ रहा हूँ डीएसओ कहाँ कनेक्ट करते हैं?
और अभी प्रोसेसर मांग रहे हैं तो ये कभी फोर्थ जनरेशन उठा के दे रहे हैं, ऐसे कैसे होगा? पहली बात तो आप मोबाइल में करते क्या है, हमको किसी को यही पता नहीं चला है आज तक। वीडियो देखते नहीं है, ऐसे स्क्रॉल होता है बस ऊपर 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 ऊपर, शॉर्ट्स नहीं, यूट्यूब शॉर्ट्स नहीं, यूट्यूब का जो थंबनेल होता है ना सिर्फ वो पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है और ऊपर करते रहते हैं। स्क्रीन शेयर हो रहा है क्या? नहीं हो रहा होगा। कहाँ गए? Next gen, next gen, next gen, next gen disconnect है।
सर जी
हाँ हाँ,
वो डीएसओ में कैसे, डीएसओ को कहाँ कनेक्ट करते हैं इस बोर्ड पे पता चलता है कि डिस्प्ले आ गया?
यूएसबी, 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 ये, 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 ये जो दिख रहा है ना, ये यूएसबी कनेक्टेड है, मेल टू मेल यूएसबी कनेक्ट कर देते हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा, वही पूछ रहा था सुनो, मेरे को लगा वो डिस्प्ले वीजीए केबल में क्या लगाते हैं।
हाँ यूएसबी जैसे नहीं, जैसे ही कनेक्ट करेंगे ना तो फिर ये शो करेगा। एक औरंग, औरंगाबाद से हैं, उनका नाम है, नाम भूल रहा हूँ, वो आए थे तो बोले अरे सर मेरे पास डीएसओ भी है, तो बोले चेक करते हैं कि नहीं, बोला क्या बताएँ सर, लेके रखे हैं, उसमें ना सिर्फ हम यूएसबी लगा के डिस्प्ले देखते हैं आया है या नहीं, <laughs> मतलब वो सिर्फ डिस्प्ले ही देखते हैं। जैसे कीबोर्ड आप लगा के चेक करते हैं, पेन ड्राइव ले सकते हैं जिसमें एलईडी हो, पेन ड्राइव के थ्रू भी कंफर्म हो जाते हैं डिस्प्ले आ गया है ना, या फिर डीएसओ है तो डीएसओ कनेक्ट कर दीजिए, उससे भी पता चल जाएगा डिस्प्ले आया या नहीं आया। ठीक है, ये हो गया, इसमें कुछ प्रॉब्लम था नहीं।
नहीं कैसे था सर, पूरा दो घंटा ले लिया।
वो तो एक्सप्लेन करना होता है, वन बाय वन तो लेगा ही ना। अब जैसे आप लोग को एक्सप्लेन अगर नहीं करना है फिर तो डायरेक्ट दो मिनट में चेक करके कंफर्म करके हटा दो।
हाँ मत नहीं, मैं वही पूछ रहा हूँ, वही बोल रहा हूँ सर।
हाँ ये प्रोसेसर ओके है। किसका दिए थे ये प्रोसेसर आप?
अच्छा वो कितना जनवरी से शुरू करें सर वो उसका डेस्कटॉप का?
मंडे, मंडे, मंडे,
एकदम लाइन बाय लाइन होगा ना सर?
हाँ हाँ मंडे से। ये किसका है? ये किससे हम निकाले? इसी से ना। ठीक है, ये मैं लिख देता हूँ ना इनका नाम दोनों पे, बोर्ड पे भी।
Next gen one, next gen one, okay है ये। और इससे जो प्रोसेसर एक निकाले थे वो कहाँ है? ये प्रोसेसर है ना, ये डाउटफुल है, इसको चेक करना पड़ेगा। पता चला इस प्रोसेसर से जितना बोर्ड चेक करेंगे वो सारा बोर्ड गड़बड़ाएगा। चलिए अभी एक दो और छः सात पीस डेस्कटॉप और है, उसको भी चेक करेंगे कल।
आज खत्म।
हम्म हम्म
Okay, good night sir.
Video में लगा देता हूँ अभी, दस मिनट में वीडियो मिल जाएगा।
हाँ, और सर वो डेस्कटॉप का वो दे दीजिएगा सर सिलेबस।
हाँ वो मैं नया बनाता हूँ, पुराना वाला मेरे को खुद भी नहीं मिल रहा है, डाउनलोड करना होगा नया।
हाँ।